देश के सबसे बड़े सूबे की मुखे मंत्री योगी आदिते नात्त के गउण शाला को लेकर किये गए दावे धुकोसला दिखाई दे रहे हैं जिहां गउण तसक्रों में कानून नाम का कोई भै दिखाई नहीं दे रहा है गउण तसक्री का ताजा मामला जन्पद मतुरा के थाना नोह जील का है जहां नोईडा से आगरा की तरफ जाते समय यमुना एक्सप्रेस में के माइल्स्टोंस चोहत्रवा पर ट्रक और एकोस्वार लोगों के भीच किसी बात को लेकर जगरा हो गया इकोस्वार लोगों ने पुलिस को सूषना दी, सूषना पर पहुंची इलाका पुलिस ट्रक सवार व्यक्तियों से पूछताच कर रही थी तबी बाजना चोकी परतेनार ड्राइवर परदीप यादव को ट्रक में कुछ जानवरों की आवाज सुनाई दी जिहां भागते हुए तीनों व्यक्तियों को पुलिस ने मोके पर ही दबोश लिया जब पुलिस ने ट्रक की तलाशी ली तो उसके अंदर 12 बैलों को ठूस ठूस कर भरका था जिनने तसक्री के लिए ले जाये जा रहा था ट्रक और तीन गउन तसक्रों को हिरासत में लेकर पूश्ताज कर कारवाई की जा रही है पकड़े गउन तसक्रों फुरकान निवासी पलडी थाना शापूर मुझफर नगर मजीद सिंग निवासी इंगोरगर थाना बुराना जिला करनार अब्दुल्वाजिद निवासी गंगो थाना गंगो जिला सहारनपूर ने बताया कि इन बैलो को सिर्सा से बिहार कटान के लिए ले जाये जा रहा था पलार पुलिस ने तसक्रों को गिरफतार कर पूश्ताज कर रही है मौके पहुंची पुलिस ने उसको ट्रक को तलास किया तब त्रक में 12 बैल ब्रामद हुए हैं जो कि गोथ तसकरी को ले जा जा रहे थे पुलिस ने मौके से 12 बैल सहत एक ट्रक और तीन लोगों को गरबदार किया है जिनके खलाब कारवाई की जा रही है पूश्टाच के दौरान उन लोगों ने बताया कि ये बेल गो तसकरी के लिए ले जा जा रही है जैसे ही ट्रक को पकड़ा गया और जरेलिया रोड पर पुलिस चोगी के पास और वहां लोगों का हजूम जुड़ गया तो वहां कोई नारे बाजी या कोई इस तरह की बातें भी हुई है लोगों यही कहना जा रहे थे कि ये लोगों को कड़ी पूश्टाच की जाए कि ये लोग कहां से लाए थे कहां ले जा रहे जा रहे थे condition lush green lawns state-of-the-art lightning a perfect venue for wedding launching and parties raj gharana and jyoti garden by jbd banquets enterprise ऐसे ही लेटे स्टोबरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंने बादी